नमस्कार दोस्तों, मैं Vijay Kasana DIGITAL FREE SHIKSHA के YouTube Channel पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, मेल कांस्टेबल के फिजिकल के लिए ज़रूरी सूचना है। पूरा पीडीएफ अगर आपने पढ़ लिया तो अलग बात है साथियों, वरना इसमें मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि कई बदलाव HSSC करने वाली है जो पहली बार कर रही है, इसलिए आपको स्ट्रिक्ट रहना होगा। हमने कल ही वीडियो बनाकर आपको बता दिया था कि आपके फिजिकल 17 दिसंबर से 28 दिसंबर तक लिए जाएंगे। इसका रिजल्ट कब आएगा ये भी आपको इस वीडियो में बताया जाएगा, रेस का रिजल्ट। उसके बाद साथियों आपका पीएमटी और डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा। तो उस समय साथियों आपको क्या-क्या सावधानी बरतनी है ये तो देख लिया होगा आपने कि मेल कांस्टेबल वाले कैंडिडेटों का जो रेस है वो ढाई किलोमीटर की होगी 12 मिनट में, एक्स सर्विसमैन कैंडिडेटों की 1 किलोमीटर की रेस 5 मिनट में होगी। और इसमें चिप सिस्टम होगा, यानी कि रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन डिवाइस के तहत आपकी रेस होने वाली है। तो साथियों इसके अलावा हाइट का आपको पता ही है, 170 सेंटीमीटर जनरल कैटेगरी, 168 सेंटीमीटर रिजर्व कैटेगरी इसमें रखी गई है। चेस्ट है 83 सेंटीमीटर से 87 सेंटीमीटर जनरल कैटेगरी, 81 सेंटीमीटर से 85 सेंटीमीटर रिजर्व कैटेगरी चेस्ट रहने वाली है। The candidate who fail to meet standard, इसमें साथियों मेन पॉइंट ये भी आ रहा है, आप देख सकते हैं कि अगर आप फिजिकल टेस्ट क्वालिफाई करते हैं, यानी कि फिजिकल टेस्ट के कोई नंबर नहीं है, ये आपको ओनली क्वालिफाई करना है। इसके बाद आपका ऑनलाइन डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा। लिंक 31 दिसंबर को एक्टिवेट हो जाएगा। 31 से 2 जनवरी तक 3 दिन तक आपका लिंक एक्टिवेट रहेगा, जहां पर आपको ऑनलाइन डीवी करवाना होगा। इसके अलावा साथियों जो एसडीएम तहसीलदार या एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट के द्वारा अटेस्टेड आपको नो जॉब सर्टिफिकेट वाला फॉर्म है, वो एफिडेविट है साथियों देना होगा। अब की बार लिख दिया है self attested undertaking will not be accepted, यानी कि सेल्फ अटेस्टेड एक्सेप्ट नहीं होगा। ऑनलाइन में भी आपको यही फॉर्म लगाना है। और जब 3 तारीख से फिजिकली आप डीवी करवाने जाओ तब भी आपको यही लेके जाना है साथियों। और आपको पता होगा कि इसके रिजल्ट की बात करें तो रिजल्ट रेस का रिजल्ट है साथियों 28 दिसंबर तक रेस चलने वाली है। इसके बाद 29 और 30 दिसंबर, यानी कि 2 दिन के, हो सकता है 29 दिसंबर को ही रिजल्ट जारी कर दिया जाए रेस का, या फिर 30 दिसंबर को तो पक्का ही रिजल्ट आना है रेस का, क्योंकि 31 दिसंबर से ये जो ऑनलाइन डीवी है उन्हीं कैंडिडेटों को करना है जिनका रेस में, जो रेस में पास होंगे उन्हीं कैंडिडेटों को डीवी के लिए बुलाया जाएगा।
इसलिए साथियों रिजल्ट उससे पहले ज़रूर आ जाएगा। चौदह, जी हाँ साथियों, चौदह दिसंबर को आपके जब एडमिट कार्ड आए तो आपको दो एडमिट कार्ड निकलवाने हैं। ऐसे नहीं करना कि एक एडमिट कार्ड निकलवा के दूसरी उसकी फ़ोटोकॉपी करवा ले, दोनों ही आपको प्रिंट लेके जाने हैं साथियों, प्रिंट निकलवा के लेने हैं दो एडमिट कार्ड के। और अब की बार नया प्रोसेस ये भी कर दिया है, आप देख सकते हैं biometric data captured at the time of written exam, यानी कि जो रिटन एग्जाम के टाइम आपका बायोमेट्रिक डाटा हुआ था वो मैच करवाना होगा पीएसटी के टाइम, पीएमटी के टाइम और डीवी के टाइम, तीनों टाइम आपका ये डाटा मैच करवाया जाएगा साथियों। फर्जी कैंडिडेटों को बख्शा नहीं जाएगा। In case of biometric mismatch of candidate he will not be allowed to participate in the test, यानी कि डीवी, पीएमटी या पीएसटी में अलाउ नहीं किया जाएगा अगर आपका बायोमेट्रिक डाटा मिसमैच होता है तो। तो साथियों ये बड़ी डिसीजन है। इसके अलावा साथियों चेयरमैन साहब ने भी यही जानकारी प्रोवाइड करवाई है, जो जानकारी नोटिस में भी मेंशन है। ये देख सकते हैं, पचपन सौ पदों का लिखित परीक्षा परिणाम घोषित कर दिया है। आयोग के अध्यक्ष भोपाल सिंह खदरी ने दैनिक सवेरा को बताया कि लिखित परीक्षा के कुल पदों का सात गुना उम्मीदवारों को फिजिकल स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए बुलाया गया था। हमने पहले ही बता दिया था साथियों आपको कि सात गुना यानी कि सैंतीस हज़ार या अड़तीस हज़ार के लगभग कैंडिडेटों को फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा। ये बात हमने पहले ही बता दी थी। तीन दिन का जो एग्ज़ाम हुआ था साथियों, अब इसमें बड़ा मुद्दा आ रहा है, आ रहा है कि कई साथियों के कमेंट आ रही हैं। हमने आपको रिजल्ट से पहले ही बता दिया था कि रिजल्ट कैसे तैयार होगा, लेकिन फिर भी आपके कमेंट आ रहे हैं तो आप देख सकते हैं कि पुरुष सिपाही पद के लिए इकतीस अक्टूबर, एक नवंबर, दो नवंबर को लिखित परीक्षा आयोजित की गई थी। इसलिए यानी कि तीन दिन छः शिफ्टों में जो परीक्षा हुई थी उसके कारण नॉर्मलाइजेशन स्कोर के अनुसार उम्मीदवारों को छांटा गया है। साथियों देख सकते हैं नॉर्मलाइजेशन के आधार पर ही आपका रिजल्ट आया है, इसीलिए किसी कैंडिडेट का तो कम क्वेश्चन ठीक होने के बावजूद सिलेक्शन हो रहा है और किसी का ज़्यादा क्वेश्चन सही होने के बाद भी सिलेक्शन नहीं हो पा रहा है। तो इसमें भी बताया गया है कि आपको एडमिट कार्ड है, ये देख सकते हैं चौदह दिसंबर 2021 से एडमिट कार्ड डाउनलोड किए जा सकेंगे। उन्होंने बताया कि दोपहर ढाई बजे बाद प्रवेश बंद कर दिया जाएगा और एडमिट कार्ड की दो अलग, दो बार अलग-अलग डाउनलोड की हुई कॉपी लेकर पहुंचे, फोटोस्टेट प्रति लेकर नहीं पहुंचे। ये बात साथियों उस नोटिस में भी मेंशन की गई है। तो ऐसे ही अपडेट आपको अगर रेगुलर चाहिए तो चैनल के साथ बने रहें। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।